नमस्कार, मैं हूं अभिजीत ठाकुर और आप देख रहे हैं दिल्ली एन सी आर का number one web news channel Delhi Darpan T V. बाहरी दिल्ली के सुल्तानपुरी में नशे के अवैध कारोबार के खिलाफ स्थानीय लोग और Delhi Darpan TV की मुहिम जारी है। एक बार फिर दिल्ली दर्पण की टीम सुल्तानपुरी सी दस और सी नौ की स्थिति का जायजा लेने पहुंची तो सैकड़ों लोग अपने घरों से निकल कर आए और कैमरे के सामने स्मैक माफिया के खिलाफ अपने बयान दिए। उड़ता सुल्तानपुरी और सोती पुलिस। जी हां, आज की इस स्पेशल कवरेज में हम आपको दिखाएंगे सुल्तानपुरी के जनता की आवाज, जहां एक तरफ लोगों ने स्मैक माफिया के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है तो दूसरी तरफ स्मैक माफिया आवाज उठाने वाले लोगों पर हमले करवा रहा है। हैरानी की बात है कि सैकड़ों की संख्या में लोग सड़कों पर उतरकर पुलिस के स्मैक माफिया के साथ मिली भगत होने के आरोप लगा रहे हैं।
देखो, हम यहाँ से जितने भी लड़के हैं, हमारा एक क्लब है भगत सिंह एकता क्लब, शहीद भगत सिंह एकता क्लब, उसके तहत हमने ये मुहिम चलाई है। यहाँ पे युवा पीढ़ी पूरी ख़राब हो चुकी है, जहाँ देखो वहीं समय किए हैं। हमारी बहन बेटियों का घर से निकलना बड़ा दूभर हो गया है। अगर हम सुल्तानपुरी एस एच ओ के पास जाते हैं शिकायत लेके तो वो झूठे ही कागज़ पर लिख लेते हैं और कहते हैं शाम को उन्हें बंद करेंगे। जैसे हम उनको पकड़वा कर बंद कराते हैं पकड़वा कर बंद कराते हैं एक घंटे बाद वो आकर के हमारे घर पर आकर बोलती है कि मैं एस एच ओ को चार लाख रुपए देती हूँ और मैंने एस एच ओ खरीद रखा है और हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मेरा सुल्तानपुरी में टायर का शोरूम है, मेरे को हरास करा गया, मेरे को सुल्तानपुरी थाने में प्यार से बुलाया गया और मुझे कहा गया भी आओ आपसे कुछ बयान लेने हैं। जब मैं वहाँ पर मेरा मेरे साथी दो साथी मेरे साथ गए तो उन्हें बोला कि तुम लोग बाहर रुको, मुझे एक कमरे में ले गए। वहाँ जा कर के मुझे आठ दस पुलिस पुलिस वालों ने हैरेसमेंट करा और कहा कि तेरा बीकानेर है, तेरा सैंपल भरवा देंगे, तू बेईमान आदमी है और तेरे को नेता से जीरो हम बनाएंगे।
कहीं ना कहीं आपको दबाया जा रहा है,
दबाया जा रहा है।
नाम नूर हसन है जी और मेरी कपड़े की शॉप है, मैं सी दस में रहता हूँ। मतलब ये देख लीजिए, इतना एस एच ओ कुमार, जब से ये अशोक कुमार जी आए हैं, मतलब इतने हौसले इनके बुलंद हो गए हैं स्मैक बेचने वालों के कि कोई भी कंप्लेंट देते हैं, डी सी पी को दिया है, सी पी को दिया है, कमिश्नर को दिया है, बाकायदा लिख कर दिया है, सारे ब्लॉक ने लिख दिया है, कोई सुनवाई नहीं हुई अभी तक, किसी ने भी कोई सुनवाई नहीं की है। अच्छा, बाद में ये जो स्मैक बेचने वाले हैं, ये उनको जो कंप्लेंट करी है जिन्होंने, उनके बच्चों को कहते गोली मार देंगे, उठवा देंगे। उनकी औरतों को, जो औरतों ने वीडियो बनाकर पहले भेजी है, हमारे पास वीडियो है। कल एक लड़के की इतनी हालत खराब थी, खटीक समाज का था, उसको गाली गलोच करके उसको यहाँ से भगा दिया, कह लगे यहाँ से चला जाना वरना तेरे को गोली मार देंगे अगर हमारे खिलाफ हो। पुलिस इनसे मिली हुई है, पुलिस की मिली भगत है। ये एस एच ओ है, हम एस एच ओ के खिलाफ नहीं है, हम पुलिस के खिलाफ नहीं है।
कुछ लोग ऐसे हैं, दो तीन आदमी, एक नरेंद्र हवलदार है, एक ऐसा ही है, उन लोगों ने, तीन आदमियों ने यहाँ पूरे इसमें गदर मचा रखा है सुल्तानपुरी में सर।
क्षेत्र के युवा सुल्तानपुरी को नशा मुक्त बनाने की मुहिम छेड़ चुके हैं, लेकिन स्मैक बेचने वालों के हौसले देखिए, रंगे हाथ आरोपी को पकड़ा तो इनके हाथ तोड़ दिए। ऐसे हमले एक बार नहीं बल्कि कई बार हो चुके हैं, लेकिन क्षेत्र की जनता का कहना है कि इन सब मामलों पर पुलिस चुप्पी साधे बैठी है।
ये आशावती भोला ने, ये खुलेआम समय बेचती है, घूम फिर के बच्चों से बिकवाती है और सी दस में और सीनों में इसका मकान है, वहाँ घूम फिर के जी समय बेचती है। मैं गली में से जा रहा था रोजा खोल के शाम के टाइम जिम जिम जाने के बाद तो वहाँ समय के खड़े हुए थे। मैंने उनसे बोला, मैंने कहा भाई यहाँ फिर तुमने ये ड्रामा चालू कर दिया। तो उधर से आशावती आए, उसने मेरे कपड़े पकड़े, खेचा तानी करने के कह तुम्हें क्षेत्र में फंसा दूंगी, और प्रिंस भाई को, रिंकू भाई को, काले भाई को कह रही तुम पे छिहत्तर लगवाऊंगी मैं। और मेरा फ़ोन, मैं उसकी वीडियो बना रहा था, मेरा फ़ोन तोड़ दिया उसने। ये मेरा फ़ोन है, ये फ़ोन तोड़ दिया। और उसके उसका बेड़ा बेटा मेरे को कहता है तेरे गोली मरवा दूंगा, दो तीन दिन का मेहमान है तू। और थाने में जाते हैं, थाने वाले कुछ नहीं सुनते और हाथ जोड़ के खड़े होते हैं। और एक निरेंद्र यादव है, उसने मेरे पे झूठा केस लगाया। मैंने उसे समैक पकड़वाई नाले पे से, और उसने मेरे साथ बदतमीजी की और मुझे ही बंद कर दिया।
बहुत समस्या, बहुत भारी समस्या है सुल्तानपुरी के अंदर। हमारी गली में जवान जवान लड़की हैं, घरों में हम समय के घुस जाते हैं, हमारा जीना हराम हो रहा है। और एस एच ओ के पास कम से कम कितनी बार चले गए और एस एच ओ सुनता नहीं, कहता अब एक नहीं बिकेगी, एक नहीं बिकेगी, खूब बिक्री है, खुली होकर बिक्री है जी। हमारा जीना हराम है। हमारे बच्चे, हमारे बच्चों को कहते हैं मार देंगे हम, धमकी दे रहे हैं, कह रहे हैं चुटकियों में तुमको उड़ा देंगे हम। ये क्या करेंगे जी, हमारी कोई सुनाई करो।
भाई ये नशा बिल्कुल बंद होना चाहिए। जो बच्चे शिकायत करते हैं, कल हमारे बच्चे ने एक जरा सी शिकायत करी, उसका हाथ तोड़ दिया, एक का सिर फाड़ दिया।
अब जाहिर सी बात है कि अगर इतनी बड़ी संख्या में लोग विरोध कर स्मैक माफिया और पुलिस के खिलाफ मोर्चा खोल रहे हैं तो मामले में कुछ सच्चाई जरूर होगी। या अगर सुल्तानपुरी थाने के एस एच ओ के दावों को सच मान लें तो क्या ये सैकड़ों लोग झूठ बोल रहे हैं? अब इस बात का फैसला हम जनता और पुलिस के आला अधिकारियों पर छोड़ते हैं। Bureau report, Delhi Darpan T V.